आमिर बर्फ़ी का दो तिहाई हिस्सा खा लेता है। तो मैं बर्फ़ी यहाँ बना देता हूँ और ये हो गए इसके तीन हिस्से। ये तीनों हिस्से बराबर हैं। हम जानते हैं कि आमिर ने दो तिहाई हिस्सा खा लिया है। तो ये हो गया एक तिहाई और ये हो गया दो तिहाई। मैंने ये दर्शाने के लिए इसे छायांकित कर दिया है। निकी समान चौड़ाई, मगर उससे लंबी बर्फ़ी का दो तिहाई हिस्सा खा लेती है। तो ये समान चौड़ाई की होगी, मगर पिछली वाली से थोड़ी सी लंबी होगी। यहाँ पर हमारे प्रत्येक हिस्से पिछले वाले हिस्सों से थोड़े से बड़े ही होंगे, क्योंकि बर्फ़ी की कुल लंबाई भी ज़्यादा है। तो अब ये हो जाएगा एक तिहाई और ये हो जाएगा दो तिहाई। ये बात काफ़ी वाजिब है कि बड़े वाले बर्फ़ी का दो तिहाई हिस्सा छोटी वाली बर्फ़ी के दो तिहाई हिस्से से ज़्यादा होगा। ये वाला हिस्सा यहाँ ऊपर दिए गए इस हिस्से से बड़ा होगा। इसका मतलब निकी ने ज़्यादा बर्फ़ी खाई है। चलिए अब अगले प्रश्न पर चलते हैं। मेरे दोस्त ने दुकान ए पर पिज्जा का दो बटा छह हिस्सा खाया। मैंने दुकान बी पर एक अन्य पिज्जा का दो बटा छह हिस्सा खाया। तो किसने ज़्यादा पिज्जा खाया? हम अभी तो कुछ नहीं कह सकते हैं। हो सकता है कि दुकान ए का पिज्जा ऐसा हो और दुकान बी का पिज्जा ऐसा हो। हम लिख लेते हैं, ये है ए और ये है बी। अब इसके छह टुकड़े कर लेते हैं। ये हो गए दो, ये चार, अरे मुझे आठ नहीं छह टुकड़े करने हैं। तो ये हो गए छह टुकड़े। ये दर्शाएगा दो बटा छह को। अब इसका दो बटा छह कुछ इस प्रकार होगा। ये हो गए छह टुकड़े और इसमें ये दर्शाएगा दो बटा छह को। तो अगर दुकान ए का पिज्जा दुकान बी के पिज्जा से बड़ा है तो निश्चित तौर पर मैंने ज़्यादा पिज्जा खाया है। हालाँकि ऐसा भी हो सकता था कि ये छोटा वाला दुकान बी का पिज्जा होगा और ये बड़ा वाला दुकान ए का पिज्जा होगा। तो इस स्थिति में मेरे दोस्त ने ज़्यादा पिज्जा खाया है। एक और परिस्थिति हो सकती थी जिसमें दोनों पिज्जा समान आकार के होते, इसलिए हम नहीं बता सकते कि किसने ज़्यादा पिज्जा खाया। चलिए एक और प्रश्न करते हैं, इसमें काफ़ी मज़ा आ रहा है। हरी को दौड़कर अपने घर से स्कूल जाने में एक तिहाई घंटा लगता है। फरहान को दौड़कर घर से स्कूल जाने में एक तिहाई घंटा लगता है। स्कूल पहुँचने में दोनों में से किसे अधिक समय लगा? यह काफ़ी भ्रमित करने वाला प्रश्न लग रहा है। चलिए मान लेते हैं कि हरी यहाँ पर रहता है। मैं यहाँ एच लिख लेता हूँ और मान लेते हैं कि यह हरी का स्कूल है। This is the school. अब फरहान का घर कहीं भी हो सकता है। वो यहाँ भी हो सकता है या फिर यहाँ भी हो सकता है।
और यहाँ भी हो सकता है। हमें इस बात की भी जानकारी नहीं कि फरहान का घर हरी के घर से दूर है या पास है, या फिर स्कूल से दूर है या पास है। इन सब बातों से इसलिए यहाँ फ़र्क नहीं पड़ेगा क्योंकि ना तो हमें यह पूछा गया है कि कौन दूर रहता है और कौन पास, और ना ही यह पूछा गया है कि किसके दौड़ने की गति अधिक है। हमसे यहाँ पूछा गया है कि किसने स्कूल पहुँचने के लिए अधिक समय लिया। हरी को एक तिहाई घंटा लगता है और फरहान को भी एक तिहाई घंटा लगता है। मुझे नहीं पता कि कौन तेज दौड़ा या किसका घर पास में था। हमें सिर्फ़ यह पता है कि दोनों ने स्कूल पहुँचने के लिए समान समय लिया। They took the same time. ये उस प्रचलित पहेली की तरह ही है जिसमें हमसे पूछा जाता है कि एक किलो सोना ज़्यादा भारी होगा या एक किलो रुई। और अधिकतर लोग इसमें भ्रमित हो जाते हैं और ये सोचते हैं कि एक किलो सोना ज़्यादा भारी होगा एक किलो रुई से, मगर वास्तव में दोनों ही समान होंगे।